Good Luck Jerry Movie का ट्रेलर जब रिलीज किया गया था वो इतना ज़्यादा खास पसंद नहीं आया था, लेकिन ये बात मैं इस मूवी के लिए नहीं कह सकता हूँ। खैर, Good Luck Jerry जिसको रिलीज किया गया है Disney Plus Hotstar के ओटीटी प्लेटफॉर्म पर और इसके अंदर Janhvi Kapoor मेन भूमिका के अंदर है। अब डेफिनेटली Janhvi Kapoor है, उनकी एक्टिंग तो हमें देखनी ही थी कि भैया कैसी करने वाले हैं, क्योंकि बीती कुछ मूवी के अंदर जैसी उनकी एक्टिंग, जैसी उनकी परफॉर्मेंस रही है, कुछ ज़्यादा अच्छी रही नहीं है। अब यहाँ पर स्टोरी की चर्चा कर लेते हैं। बिहार से एक फैमिली आती है और वो पंजाब में रहना शुरू करती है और जो इस फैमिली का जो मुखिया होता है उसकी डेथ हो जाती है। दो बेटियां और एक जो पीछे इनकी जो माँ है, अब ये तीनों सर्वाइव करने की कोशिश करती हैं। कुछ ना कुछ जो फास्ट फूड का जो इन्होंने अपना बिजनेस स्टार्ट किया होता है उसी से अपने आप को सर्वाइव करने की कोशिश कर रही होती हैं। और यहाँ पर जो जेरी है जिसको प्ले किया गया है Janhvi Kapoor के द्वारा, उसको पता चलता है कि उसकी माँ को लंग कैंसर है, उसके इलाज के लिए 20 लाख रुपए चाहिए। अब एक फास्ट फूड का काम करने वाले, छोटे मोटे काम करने वाले इस फैमिली के पास 20 लाख रुपए कहां से आएंगे? तो जेरी एक इलीगल काम में या फिर कहूँ कि जो ड्रग डिलीवरी का काम है उसके अंदर वो इन्वॉल्व हो जाती है। अब इसके सामने क्या क्या वो प्रॉब्लम आती है, कैसे इन चीज़ों को ये फेस करती है, अपनी माँ के लिए वो 20 लाख रुपए इकट्ठे कर पाती है या नहीं कर पाती है, इन तमाम बातों के लिए तो देखो आप लोगों को मूवी देखनी पड़ेगी। चर्चा हम करेंगे इस वीडियो में कि मूवी कितनी अच्छी है और कितनी इसके अंदर कमियां हैं। अच्छी बातों की अगर हम चर्चा करें तो देखो यार, मूवी के अंदर जो कॉमेडी है वो काफी ज्यादा अच्छी है। कुछ कुछ सीन तो इतने जबरदस्त तरीके से हमारे सामने रखे गए हैं यार, आप उनको वापस रिवर्स एक टाइम क्या दो बार तीन बार आप उनको देखोगे, मतलब इतना अच्छा फील लगेगा। मैंने पर्सनली मैंने कुछ सीन को दोबारा रिवर्स कर करके देखा, मैं कहा यार ये बढ़िया है, मतलब वो मीम मटेरियल है, मीम के मीम के लिए यूज हो सकते हैं, ऐसे सीन है। हमने देखा होगा कि काफी सारी मूवीज या सीरीज के अंदर कुछ कुछ ऐसे सीन होते हैं जो मतलब लाइफ टाइम के लिए फेमस हो जाते हैं। हम बहुत बार सारे ऐसे मीम देखते हैं और मुझे ऐसा फील हुआ यार इस मूवी के अंदर भी कुछ ऐसे सीन है जो मीम मटेरियल है, वास्तव में बहुत जबरदस्त है। और एक करेक्टर है इसके अंदर जिसका नाम जग्गी है, शायद मैं उसको अगर उसका नाम मैं भूल नहीं रहा हूं तो वो जो जग्गी का करेक्टर वो इतना फनी है, उसकी जो डायलॉग डिलीवरी है, जो उसके एक्शन है, या फिर हम कहें कि उसका जो बिहेवियर है खड़ा होने का पूरा, मतलब पूरा जो करेक्टर है वो इतना जबरदस्त आपको लगेगा। मैं अब जब भी वो आपको स्क्रीन पे दिखेगा आपके चेहरे के ऊपर स्माइल आ ही जाएगी। बाकी मूवी के अंदर देखो यार, स्टोरी इतनी ज्यादा मैं नहीं कहूंगा कि बहुत एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है, कॉमेडी बहुत ज्यादा अलग रखी गई है, ऐसा भी नहीं है। तो यहां पर कुल अगर जमा बात करूं तो मूवी की स्टोरी, मूवी के अंदर जो कॉमेडी टाइमिंग है, मूवी के अंदर जो डायलॉग है, मूवी के अंदर जो करेक्टर्स हैं और मूवी के अंदर जो परफॉर्मेंस है, इन तमाम चीजों को अगर हम एक साथ लेकर आए तो मूवी जो है वो वन टाइम वॉच हम कंसीडर कर सकते हैं। और जो इसके अंदर Janhvi Kapoor की जो परफॉर्मेंस की बात करूं, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस रही है एज कंपेयर टू जो इन्होंने पिछली मूवीज के अंदर अपनी परफॉर्म दिया परफॉर्मेंस की थी। और यहाँ पर काफी ज्यादा आपको इसमें इंप्रूवमेंट भी मिलेगी, मुझे सच में काफी ज्यादा अच्छी लगी। नेगेटिव चीजों में अगर मैं बात करूं तो देखो यार, मूवी के अंदर आप लोग ज्यादा उम्मीदें मत रखना कि आपको कुछ अलग ही चीजें देखने को मिलेंगी। और जो जेरी का करेक्टर है तो देखो यार, इसमें जिस तरीके से दिखाया गया बहुत इनोसेंट है, उसको अपनी फैमिली के बारे में और कुछ ज्यादा वो सोचती नहीं है, तो सिर्फ और सिर्फ फैमिली के लिए वो सोचती रह जाती है। अब उसमें जैसे उसने प्लान बनाती है, एक प्लान भी आते हैं जो हाफ टाइम के बाद आप देखेंगे, सेकंड हाफ में जब आप देखेंगे तो उसमें जैसे वो प्लान बनाती है, कुछ चीज़ों को जैसे वो घुमाती है, वो हजम नहीं होता है कि यार इस जेरी ने ऐसा कर लिया, क्योंकि जेरी का जो करेक्टर वो बहुत ज़्यादा भोला भाला है और वो इस तरीके के प्लान बना नहीं सकता। तो वहां लगता है कि यार ये थोड़ा सा कुछ ज़्यादा हो गया, इतनी ज़्यादा, क्योंकि इवन आप लास्ट तक देखोगे जेरी अपने परिवार के साथ कैसे वो वहां से आखिर तक खड़ी रहती है। तो मैं स्पॉइलर नहीं देना चाहता हूँ और इसलिए मुझे बस सोच समझ कर अपने शब्दों का यूज कर रहा हूँ, तो कुछ ज़्यादा इंफॉर्मेशन नहीं दे पाऊंगा। लेकिन लास्ट की जैसे बात आती है, एंडिंग की अगर मैं बात करूं, जिस तरीके की जेरी निकलती है, तो वहां पर मुझे लगता है कि यार ये कुछ ज्यादा ही हो गया, मतलब इतना कुछ हो गया लेकिन जेरी जो है वो कैसे यहां से बाहर आ पा रही है, तो ये थोड़ा सा हजम करना मुश्किल हो पाता है। बाकी जैसे मैंने कहा, देखो यार मूवी से ज्यादा एक्सपेक्टेशन मत रख लेना। हाँ, इस मूवी के अंदर ट्विस्ट है, सॉन्ग जो इसके अंदर है मूवी के अंदर वो भी आपको पसंद आ जाएंगे, कॉमेडी ठीक ठाक है, कुछ करेक्टर आपको बहुत ज्यादा पसंद आएंगे, कुछ सीन तो आप दोबारा से देखेंगे। तो कुल जमा बात यही है कि मूवी आप वन टाइम वॉच कंसिडर कर सकते हैं, कोई भी वल्गर सीन नहीं है, कोई गाली इसके अंदर नहीं है, कोई वॉयलेंस इसके अंदर ज्यादा नहीं है, मतलब ऐसा कुछ तो दिखाया तो नहीं गया है। हाँ, और मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूंगा 6.5 आउट ऑफ 10। अगर आप लोगों ने मूवी देखी तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को मूवी कैसी लगी, अगर नहीं देखी तो वन टाइम जैसे मैंने कहा आप इसको कंसिडर कर सकते हैं, टाइम पास मूवी है। तो बस आज के लिए इतना रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।